हेलो एवरीवन, आज का हमारा प्रथम भाग, प्रथम चैप्टर जो है काव्य भाग में हम कर रहे हैं। इसमें हम तो ek ek kari jana, संतो देखत जग बौराना, इस पाठ के हम प्रश्नोत्तर कर रहे हैं। इसमें पहला हमारा प्रश्न है कि कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके समर्थन में उन्होंने क्या-क्या तर्क दिए हैं। उत्तर इस प्रकार से होगा कि कबीर ने एक ही ईश्वर के समर्थन में अनेक तर्क दिए, यानी उन्होंने ये कहा कि ईश्वर तो एक ही है, और जिसके लिए उन्होंने यह बताया, पहला तर्क उन्होंने यह दिया कि संसार में सब जगह एक ही पवन व जल है, पूरे संसार में हवा और पानी एक जैसा है। दूसरा तर्क उन्होंने दिया कि सभी में एक ही ईश्वरीय ज्योति है, सभी मनुष्यों में एक ही ईश्वरीय ज्योति है, ईश्वर का प्रकाश है। तीसरा तर्क उन्होंने दिया कि एक ही मिट्टी से सभी बर्तनों का निर्माण होता है। तीसरा तर्क क्या है कि कुम्हार जो बर्तन बनाता है उसके लिए सभी बर्तनों को बनाने के लिए एक ही मिट्टी का वह प्रयोग करता है। उसी प्रकार से ईश्वर ने सभी मनुष्यों के निर्माण के लिए एक ही तत्व का प्रयोग किया है। चौथा तर्क वह देते हैं कि एक ही परमात्मा का अस्तित्व सभी प्राणों में है, यानी जितने भी संसार में प्राणी हैं सभी में एक ही परमात्मा का निवास है, उसका अस्तित्व है। पांचवा तर्क उन्होंने यह दिया कि प्रत्येक कण में ईश्वर है, संसार के हर कण कण में। सेकंड जो क्वेश्चन है वह है, मानव शरीर का निर्माण किन पंच तत्वों से हुआ है? ऐसे कौन से पांच तत्व हैं जिनसे हमारे शरीर का निर्माण हुआ है? तो अग्नि, वायु, पानी, मिट्टी और आकाश, ये पांच तत्व हमारे शरीर का निर्माण करते हैं। अग्नि यानी आग, वायु यानी हवा, पानी जल, मिट्टी, मिट्टी सॉइल होती है और आकाश होता है स्काई। इन सब चीज़ों से मिलकर के हमारे शरीर का निर्माण हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे बाढ़ी काष्ठ ही काट अग्नि न काट कोई, सब छठी अंत ही तो ही व्यापक धरे स्वरूप सोई। इसके आधार पर बताइए कि कवि की दृष्टि में ईश्वर का क्या स्वरूप है। प्रस्तुत पंक्तियों का अर्थ है कि बढ़ई काठ यानी लकड़ी को काट सकता है लेकिन आग को नहीं काट सकता है। उसी तरह से ईश्वर जो है घट घट में व्याप्त हैं। अर्थात कबीर क्या कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार आग को सीमा में नहीं बांधा जा सकता है और ना ही आरी से काटा जा सकता है, उसी प्रकार परमात्मा हम सभी के भीतर व्याप्त हैं, ईश्वर हम सबके भीतर रहते हैं। यहाँ कबीर का आध्यात्मिक पक्ष मुखर हो रहा है कि आत्मा यानी ईश्वर का रूप है।
अजर अमर सर्वव्यापक है। आत्मा कभी भी मरती नहीं है और सर्वव्यापक है, यानी सभी स्थानों पर रहने वाले है। आत्मा को ना मारा जा सकता है, ना यह जन्म लेती है और इसे अग्नि जला नहीं सकती है, पानी भिगो नहीं सकता है। यह सर्वत्र व्याप्त है। सर्वत्र यानी सभी स्थानों पर रहती है। व्याप्त होना यानी रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर ने अपने को दीवाना क्यों कहा है? यहाँ दीवाना का अर्थ है पागल। कबीर दास ने परमात्मा का सच्चा रूप पा लिया है। वे अपनी उसकी जो भक्ति है उसमें लीन है, जबकि संसार बाह्य आडंबरों में उलझकर ईश्वर को खोज रहा है। बाह्य आडंबर यानी बाहरी दिखावे जो हैं, दिखावे की वस्तुएं जो हैं, सांसारिक वस्तुएं जो हैं, उसमें उलझ करके ईश्वर को खोज रहा है। अतः कबीर की भक्ति आम विचारधारा से अलग है, यानी कि जो आम तरह के लोग सोचते हैं उससे अलग तरह से कबीर सोचते हैं और इसीलिए वो खुद को दीवाना भी बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर ने ऐसा क्यों कहा है कि संसार बौरा गया है? बौराना यानी पागल होना या दीवाना होना, यहाँ पर दीवाना शब्द का भी प्रयोग किया गया है पागल के लिए। तो कबीर संसार को सच्चाई, परम तत्व की सर्वव्यापकता के विषय में बताते हैं। परम तत्व की सर्वव्यापकता यानी परमात्मा हर स्थान पर विद्यमान है। तो संसारी लोग उन्हें मारने के लिए भागते हैं और झूठी बातों पर विश्वास करते हैं। संसार का यह व्यवहार कबीर को बड़ा ही अजीब लगता है। वह क्या कहता है कि लोग जो झूठी बातें हैं उन पर तो विश्वास करते हैं और मैं सच बताता हूँ उस पर मुझे मारने के लिए दौड़ते हैं। इसीलिए कबीर जी को इस संसार का, इस जगत का, लोगों का व्यवहार अजीब लगता है और इसीलिए वे कहते हैं कि संसार तो बौरा गया है, यानी संसार पागल हो गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कबीर के नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की किन कमियों की ओर संकेत किया गया है? कबीर जी ने कौन सा कमियों को बताया है? तो कबीर के नियम और धर्म का पालन करने वाले लोगों की कमियां क्या हैं? प्रातःकाल स्नान करने वाले, पत्थरों वृक्षों की पूजा करने वाले अंधविश्वासी हैं। ये धर्म के सच्चे स्वरूप को नहीं पहचानते हैं और आत्मज्ञान से वंचित रहते हैं। आत्मज्ञान क्या होता है? स्वयं के भीतर प्रभु रहते हैं, हर इंसान में प्रभु रहते हैं। तो कबीर जी कहते हैं कि पत्थरों की या पीपल की पूजा करने से कुछ भी होने वाला नहीं है, क्योंकि ईश्वर तो हर आत्मा के भीतर विद्यमान है, हर इंसान के भीतर विद्यमान है और वही हम पहचान नहीं पाते हैं।
सेकंड जो तर्क है, कमी है, वह है मुसलमान भी पीर औलिया की बातों का अनुसरण करते हैं, वे मंत्र आदि लेने में विश्वास रखते हैं। ईश्वर सबके हृदय में विद्यमान है, परंतु वे उसे पहचान नहीं पाते हैं। तो जो नियम धर्म को मानते हैं उनके लिए दो कमियां उन्होंने बताई हैं, जो मैंने यहाँ पर आपको बताए हैं। आप दोनों को लिख करके भी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आएगा, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? अज्ञानी गुरु स्वयं सन्मार्ग पर नहीं है, यानी अच्छे रास्ते पर नहीं है, तो वह शिष्य को क्या मार्ग दिखाएगा? जो खुद ही गलत है तो वह शिष्य को क्या बता सकता है? कबीर जी क्या कहते हैं कि अज्ञानी गुरु कभी भी अपने शिष्य को अच्छा रास्ता नहीं दिखा सकता है। भ्रमित और बाह्य आडंबरों से पूर्ण गुरु के साथ रहने वाले शिष्यों को मंजिल नहीं मिलती है। जो खुद ही भ्रमित है या बाहरी दिखावे से ग्रसित है, वह गुरु अच्छा नहीं बताया है कबीर जी ने। वे अज्ञानी गुरु समेत डूब जाते हैं और अंतकाल में पश्चाताप करते हैं, जबकि उस समय में वे अपना जीवन व्यर्थ गंवा चुके होते हैं। ऐसे शिष्य जो अज्ञानी गुरु के पास जाते हैं वो उनका जीवन भी चला जाता है और जब उनका अंतिम समय आ जाता है तो उन्हें पछतावा भी होता है, अपनी बात पर अफसोस भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं यानी आत्मा को पहचानने की बात किन पंक्तियों में कही गई है, उन्हें अपने शब्दों में लिखें। तो बाह्य आडंबरों की अपेक्षा स्वयं को पहचानने की बात इन पंक्तियों में कही गई है। टोपी पहिरे माला पहिरे, छाप तिलक अनुमाना, साखी शब्दई गावत भूले, आत्म खबरी न जाना। इसका तात्पर्य क्या है कि हिंदू मुसलमान दोनों धर्म के बाहरी स्वरूप में उलझे रहते हैं। कोई टोपी पहनता है तो कोई माला पहनता है। माथे पर तिलक और शरीर पर छाके छापे लगा करके अहंकार दिखाते हैं, घमंड दिखाते हैं, अपने धर्म का अहंकार दिखाते हैं कि मैं इस धर्म का हूँ, मैं उस धर्म का हूँ। वे साखी शब्द आदि गा करके आत्मस्वरूप को भूल जाते हैं। कोई किसी धर्म के भजन गाता है, कोई किसी धर्म के, और उसी वजह से वो खुद के स्वरूप को भूल जाते हैं कि परमात्मा तो सभी इंसानों के भीतर निवास करता है, उसे हम कोई अलग रूप नहीं दे सकते हैं, बाह्य रूप नहीं दे सकते हैं। इसलिए कवि ने इन पंक्तियों में यही समझाने की कोशिश की है।